साथी अरब के मदीना में जामा इसलामिया उनिवर्सिटी में 167 देशों के 20,000 से ज़दा चात्रों में तालीम हासिल कर रहे हैं जहां प्रतिवर्ष आजित होने वाले कल्चर फेस्टिवल में भारते चात्रों का पर्चम लेराया है देखे एक रिपोर्ट साथी अरब की जामा इसलामिया उनिवर्सिटी में दुनिया भर के 168 देशों के करीब 20,000 से भी ज़दा चात्र तालीम हासिल कर रहे हैं इस उनिवर्सिटी में तमाम देशों के 20,000 से भी ज़दा चात्र अध्यन करते हैं जहां निरंतर आठ सालों से कल्चुर और फेस्टिवल कारिकरम के आयोजन किये जाते रहे हैं फेस्टिवल के दोरान कई थरे की प्रत्यों की ताएं भी आयोजित की गई इस वक्त आप इसलामिक युनिवर्सिटी आफ मदिना मुनवरा के अंदर मौजूद है जहां 27 फर्वरी से 13 मार्च तक एक कल्चुर एक्जिबिशन का इनिकाद किया गया जिसमें 100 कंट्रीज ने शेक्त की जिसमें हिंदुस्तान को तीसरी पोजिशन हासिल हुई आप सभी हज़रात इस बास से वाकिफ है ये हमारे हिंदुस्तान के बच्चों की महनत का नतीजा था जिन्होंने हिंदुस्तान की तहजीग उसकी सकाफ़त उसकी कल्चुर और वहां मौजूद दावती काम हमारे उलमा कराम जिन्होंने दावती फिल्ड के अंदर अपनी मौलफात और अपनी जुहूद के जरीए से एक अपना निशान चोड़ा है उसकी पूरी पूरी नुमाइंदगी हिंदुस्तानी तलबा ने इस कल्चर के अंदर की मदीना शहर में स्थितव विश्व विद्याले में आयोजित 15 दिवस्य कारिक्रम का आयोजन शेक सामी हुसैनी के नेत्रत में आयोजित किया गया जिसमें हिंदुस्तान के चातरों ने 100 देशों से मुकाबला किया और फते हासिल कर अपने देश का नाम रोशन किया जाम इसलामिया मदिना मुनवरा दुनिया की एक आलमी यूनिवर्सिटी है इस यूनिवर्सिटी के अंदर दुनिया के 20,000 बच्चे तालिम हासिल करते है और इस इन्योसिटी के अंदर दुनिया के 170 मुमालिक के बच्चे पढ़ते हैं उन 170 मुमालिक के अंदर हिंदुस्तान भी है अलहम्दुलिल्ह जाम इसलामिया की एक रिवायत ये है के साल में एक मरतबा वो एक कल्चुरल फेस्टिवल खायम करती है जिसका नाम है महरजान तकाफात वशुरू यानि के गलोबल कल्चुरल फेस्टिवल जिसके अंदर दुनिया के 100 मुमालिक ने हिस्था लिया इन 100 मुमालिक में हिंदुस्तान भी है हिंदुस्तान के 350 बच्चे पढ़ते है 350 बच्चों ने मिलकर हिंदुस्तान के सकाफत को सौधी अरब के सरजमीन में पेश किया सौधी अरब के लोगों ने देखा और इस हिंदुस्तान के जो जो चीज़े हमने पेश की वो ये है साथिय आरब और हंदुसतान के तालिय हैं, हंदुसतान के ताली में मकाम मरतबा की है, हंदुसतान टेक्नología में कितना आगे हमने वो बताया, हंदुसतान के दिफागीे खुगत, कितने वो बताय. फेस्टिवल में आज़ित प्रतियोगिताओं में भारतिय चातरों को विजे मिलने पर सेघड़ो भारतिय चातरों ने इस विजे दल का स्वागत किया और अभिनंदन भी किया वही जामिया इसलामिया यूनिवरस्टी के वाइस चांसलर डॉक्टर हातिम अलमर्जूकी ने भारतिय चातरों को चार लाख रुपे का चेक और इसमनती चिन सौंप कर परुस्कृत किया और इस कबर पर जदा चौंकर के लिए हमारे समर्दता जाविद खान हम से जुड़ गए है भारत ने अपना नाम रौशन किया है भारत के कई चातरवा मौझूद है कल्चर फेस्टिवल में और चार लाख कई नाम भी उन्होंने हासिल किया है और क्या कुछ अपडेट है भारत का नाम रौशन किया है और स्टेश चातर लाक रौटे का वहां की गौवर्मेंट में नगत पुरुषकात पुरुषक्रित किया है मैं आपको बता हूँ रश्मी के हिंदुस्तान के लगवग तीन सो पचास चातर वहां पर अध्यन घ्रहन कर रहे हैं जिसमें दीनी और दुनिया की तालिम यो लोग हासिल कर रहे हैं और वहां पर 168 कंट्रीज के लोगों ने इसमें हिस्सा लिया था इसमें भारती हमारे चातर तीसरे नमबर पर रहे हैं यह हमारे लिए बहुत खुशी की बात है जी बिलकुल हमारे लिए काफी खुशी की बात है कि भारत के ये जो लोग उन्होंने भारत का नाम रोशन फिर से किया दिया है तो तमाम जान करें लिए आपका धन्यवाद तो आपको पता दे साओधी अरब में भारत ने अपना पर्चम लहरा दिया है फिर से कई प्रत्यों किता में जीत हासिल की है भारतियों ले सौ से ज़ादा देशों के चात्रों को पचार दिया है भारतियों ने कल्चर फेस्टिवल में भारत ने अपना पर्चम ले रहा है आपको बता दें कल्चर फेस्टिवल था सौधी अरब में जहां पर भारतिये चात्रों को मिला चार लाग का पुरस्कार आपको बता दें खबर सौधी अरब मदीना से है जब भारते चात्रों को मिला है चार लाख का पुरसकार